सो हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं 1999 में आई एक हॉरर थ्रिलर फिल्म पर जिसका नाम है House on Haunted Hill. दोस्तों ये काफ़ी बेहतरीन मूवी है और इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है 5.6 आउट ऑफ 10। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दे ताकि आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों अब बिना देर किए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। फिल्म की कहानी स्टार्ट होती है 1931 के एक मेंटल असाइलम में जिसका नाम था वैनाकट साइकाइट्रिस्ट इंस्टीट्यूट। यहाँ पर डॉक्टर वैनाकट अपने पागल मरीजों पर इलीगल एक्सपेरिमेंट करता था। ऐसे ही एक एक्सपेरिमेंट के दौरान कुछ पागल पेशेंट्स उन पर हमला कर देते हैं और उसके साथ उसके पांच स्टाफ मेंबर्स भी थे। इनके बीच में थोड़ी सी फाइट होती है। हॉस्पिटल में एक्सीडेंटली आग भी लग जाती है। सभी के सभी पागल मरीज इस भीषण आग में जलकर मारे जाते हैं। डॉक्टर वैनाकट भी इस आग में मारा जाता है, बट उसके जो पांच स्टाफ मेंबर थे वो बचकर वहां से निकल जाते हैं। बाद में इस हॉस्पिटल को बंद कर दिया जाता है, बट इस हॉस्पिटल के कुछ हिस्से को एक रेसिडेंशियल बंगलो में कन्वर्ट कर दिया जाता है और तब से ही ये हाउस हॉन्टेड होने से इनफेमस होता है। लोगों का मानना था कि इस हॉस्पिटल में मरे हुए लोगों की आत्माएं हैं। अब कहानी साल 1999 में फोकस होती है। एवी प्राइस नाम की एक महिला को हम हॉन्टेड हाउस की स्टोरी को न्यूज में कवर करता हुआ देखते हैं। उसे ये इंटरेस्टिंग लगता है, इसलिए अपना नेक्स्ट बर्थडे इसी हाउस में सेलिब्रेट करने का वो डिसीजन लेती है। वो अपने हस्बैंड स्टीवन प्राइस को ये बात बताती है जिसे ये आइडिया उतना अच्छा नहीं लगता, बट फिर भी वो मान जाता है। स्टीवन प्राइस एक सुपर रिच आदमी था जिसका एक अम्यूजमेंट पार्क भी था। स्टीवन एंड एवी के बीच में रिश्ते अच्छे नहीं थे। वो एक दूसरे पर शक करते थे एंड हमेशा झगड़ते भी रहते थे। एवी को उसके साथ डिवोर्स चाहिए था, बट इसके लिए स्टीवन रेडी नहीं था। वो एवी की भेजी हुई गेस्ट लिस्ट को फाड़ देता है। वो अपना एक खुद का लिस्ट बनाकर अपने असिस्टेंट को भेजता है जिसे पार्टी ऑर्गेनाइज करना था। हम देखते हैं ईमेल में गेस्ट लिस्ट अपने आप ही बदल जाती है। बर्थडे के दिन पांच लोग इस हॉन्टेड हाउस में आते हैं। पहला आदमी वॉटसन था जो हाउस का ओनर था। बचपन में वो इस घर में रहता था, बट डर के मारे उसकी फैमिली वहां से भाग गई थी। उसे पक्का यकीन था कि हाउस में घोस्ट है। दूसरी लेडी थी जेनिफर जो अपने आप को एक एमएनसी की सीईओ बताती है। तीसरी लेडी थी मेलिसा जो कि एक टीवी एक्ट्रेस थी। चौथा आदमी था एडी जो एक फॉर्मर बेसबॉल प्लेयर था। लास्ट आदमी था डोनाल्ड जो कि एक डॉक्टर था। इन सबको एक मेल मिलता है जिसमें लिखा था कि इनको एक रात इस हाउस में बितानी है। यदि वो उसमें सक्सेसफुल रहे तो उन्हें एक मिलियन डॉलर दिए जाएंगे। इसी चैलेंज के चलते सब लोग इस हाउस में आए थे। घर में हम एक मॉडर्न पेंटिंग को भी देख पाते हैं जो हॉस्पिटल के ओपनिंग के समय से वहां पर थी। कुछ समय बाद ईवी हाउस में आती है। वो पेंटिंग के नीचे खड़ी थी, तभी अचानक वो ऊपर से उस पर गिर जाती है। एडी एवी पर कूदकर उसकी जान बचाता है, जहां ग्लास के कुछ टुकड़े हर जगह पर थे। बाद में स्टीवन सबको वेलकम करता है। ईवी गेस्ट को देखकर शॉक होती है, एज वो इनको पहचानती ही नहीं थी। वो स्टीवन से प्राइवेटली मिलकर उसे कन्फ्रंट करती है। स्टीवी कहता है, मैंने तुम्हारी गेस्ट लिस्ट को फाड़ डाला था, मैंने एक अलग लिस्ट बनाई थी, बट ये लोग वो नहीं है, इनको इनविटेशन कैसे मिला मैं नहीं जानता। स्टीवन ईवी पर ही ईमेल को हैक करने का इल्जाम लगाता है। बाद में स्टीवन सभी मेहमानों को सच्चाई बताता है, एज उन्हें इनविटेशन गलती से गया था, बट फिर भी वो अपने प्रॉमिस को रखते हुए सबके नाम पर एक मिलियन डॉलर का चेक बनाकर अपने पास रखता है। मतलब उनकी चैलेंज अभी भी ऑन थी। वॉटसन को ये सब ठीक नहीं लग रहा था। उसने हाउस को सिर्फ एक दिन के लिए भाड़े पर लिया था। वो अपनी रेंट लेकर वहां से जाने लगता है कि तभी हाउस लॉकडाउन मोड में चला जाता है। हाउस के चारों ओर स्टील डोर्स गिर जाते हैं ताकि अंदर का कोई बाहर ना जा सके। हॉस्पिटल के टाइम पागलों को रोकने के लिए ये सिक्योरिटी सिस्टम लगाई गई थी जो अपने आप एक्टिव हो गई थी। वॉटसन इससे काफी डर जाता है, कहता है यहाँ घोस्ट है, वो बदला लेने के लिए हमें ट्रैप कर रहे हैं। यहाँ हम स्टीवन को स्केचर नाम के एक बंदे से छिपकर मिलते हुए देखते हैं। एक्चुअल में स्टीवन ने हाउस में सीसीटीवी लगाए थे जिसे स्केचर मॉनिटर कर रहा था। स्केचर कहता है कि उसने इस घर को लॉकडाउन नहीं किया, वो अपने आप हो गए हैं। स्टीवन का शक अब एवी पर जाता है। ये हाउस कम हॉस्पिटल काफी ज्यादा बड़ा था, यहाँ कोई भी आता जाता नहीं था, इसलिए काफी वीरान भी पड़ा हुआ था। सबको लगता है लॉकडाउन स्टीवन ने ही किया है। एवी को भी स्टीवी पर ही शक था, बट स्टीवी इससे इनकार कर देता है। अब सभी लोग उस लॉकडाउन के कंट्रोल रूम को बेसमेंट में ढूंढने जाते हैं। ईवी ने घर में गन्स को एज ए प्रोटेक्शन पहले ही रखवा लिया था, जिससे एडी अब ले लेता है। बेसमेंट में हॉस्पिटल में इन्हें ऑपरेशन थिएटर, सैचुरेशन चेम्बर और कई सारे कंकाल भी पड़े हुए मिलते हैं और वहाँ पर कई सारे मेडिकल इक्विपमेंट्स भी पड़े हुए थे। वहाँ एक टूटी हुई दीवार थी जिसके पीछे खून के धब्बे थे। यहाँ जेनिफर एडी से कहती है उसका असली नाम सारा वॉल्फी है और वो कोई भी सीईओ वगैरह नहीं है। बेसमेंट एक मेज की तरह काफी चौड़ा था, इसलिए सब लोग वहाँ पर बिखर जाते हैं। सारा अकेली हो जाती है, जिसे एडी अब पॉजेस स्टेट में दिखता है। वो उसका पीछा करने लगती है। एडी एक ब्लड से भरी हुई पुल पर जाकर उसमें कूद जाता है। सारा पैनिक में उसे बचाने जाती है, बट कोई ताकत उसे भी अंदर खींचने लगती है। नाउ रियल एडी जो सारा को ढूंढ रहा था वो आकर सारा को बचा लेता है। मीनिंग कि सारा को यहाँ पर हेलुसिनेशंस होने लगे थे और उसने जिस आदमी को देखा था वो एडी नहीं बल्कि शायद कोई आत्मा थी।
दूसरी ओर टीवी एक्ट्रेस मेलिसा अपने वीडियो कैम में सब कुछ शूट कर रही थी। उस कैमरा में उसे एक ऑपरेशन टेबल पर कुछ घोस्ट दिखते हैं। घोस्ट अब मेलिसा पर हमला करके उसे मार डालते हैं। मेलिसा की चीखने की आवाज बाकी सब लोग सुनते हैं। सभी आकर चेक करते हैं तो मेलिसा की बॉडी वहां से मिसिंग थी। यानी कि गाइस अब इन लोगों में से एक कंटेस्टेंट तो मर चुकी थी। वहाँ खून हर जगह पर गिरा हुआ था। कैमरा में मेलिसा का मर्डर साफ साफ दिख रहा था। इस सब से एडी एंड सारा बेहद ही डर जाते हैं और चैलेंज को एंड करते हैं। उन्हें अब किसी भी हालत में बाहर जाना था। स्टीवन अपने सीसीटीवी असिस्टेंट स्केचर से मिलने जाता है, बट उसको भी किसी ने बुरी तरीके से मार दिया था। उसके टीवीज पर हम डॉक्टर वैनेकेट के घोस्ट को देख पाते हैं, मीनिंग कि डॉक्टर वैनेकेट ही ये सब कुछ कर रहा है और लोगों को मार रहा है। एडी एंड सारा स्टील की डोर को खोलने जाते हैं, बट वो नहीं खुलते। तभी हाउस के लाइट्स सभी के सभी फ्लिकर होने लगते हैं। देखने पर एवी को कोई इलेक्ट्रिक शॉक दे रहा था। एवी वहीं पर टेबल पर ही मारी जाती है। स्टीवन को ये देखकर गुस्सा आता है, एज उसे लगता है कि उसकी वाइफ एवी को बचे हुए लोगों में से ही किसी ने मारा है। वो अपने दुख में सब पर अंधाधुंध गोली चलाने लगता है। एडी एंड वॉटसन उसे पकड़कर सैचुरेशन चेंबर में बंद कर देते हैं। इस चेंबर में डॉक्टर वैनेकट स्किज़ोफ्रेनिक पेशेंट्स को लॉक करके उन्हें गोल गोल घुमाता था। वहां पर मूविंग इमेजेस थी, जिसके चलते माइंड में इल्यूजन्स क्रिएट होते थे। बाकी लोगों के जाने के बाद ब्लैकबर्न सैचुरेशन चेंबर को शुरू करता है, जिससे स्टीवन वहीं पर घूमने लगता है। वो हेलुसिनेट करने लगता है। तब उसे हाउस के सभी घोस्ट दिखते हैं। वहीं पर मेलिसा का घोस्ट भी था। लेटर स्टीवन इस चेंबर में बेहोश होकर गिर जाता है। एडी एंड सैरा को डॉक्टर वैनकेट के एक ओल्ड ऑफिस में एक पोर्ट्रेट मिलता है, जिसमें उसके बाकी स्टाफ मेंबर्स भी थे। सारा को पता चलता है आज इस घर में जो लोग आए हैं वो उन्हीं पांच बचे हुए लोगों के वंशज है। वॉटसन कहता है घर के घोस्ट ने ही स्टीवन की मेल को हैक करके उन्हें यहाँ पर बुलाया होगा, एज हाउस में टेलीफोन कनेक्शन था। बट यहाँ पर डॉक्टर ब्लैकबर्न को किसने बुलाया था ये क्लियर नहीं था, एज वो किसी का भी वंशज नहीं था। हम अब ब्लैकबर्न को एवी को किस करके एक इंजेक्शन देते हुए देखते हैं, जिससे एवी फिर से जिंदा हो जाती है। ब्लैकबर्न ने एवी को बेहोशी का इंजेक्शन दिया था। एज सबको लगा कि एवी मारी गई है, बट एक्चुअल में वो जिंदा थी। एंड एक्चुअल में एवी एंड ब्लैकबर्न का अफेयर था और दोनों ने मिलकर ही फेक डेथ का प्लान बनाया था। इस हाउस में पार्टी रखने का प्लान भी इनका ही था। वो बाकी लोगों को डराकर उनके हाथों से स्टीवन को मरवा देना चाहते थे। एवी अब ब्लैकबर्न से कहती है उन लोगों को स्टीवन के प्रति और भी भड़काने के लिए हमें एक और लाश चाहिए, जिससे वो पूरी तरीके से कन्विंस हो जाएंगे कि ये सब स्टीवन ही कर रहा है। एवी अब ब्लैकबर्न को ही मारकर उसकी लाश को सैचुरेशन चेंबर में डालती है। वहां पड़े हुए स्टीवन को बाहर निकालती है। यहाँ एवी को सिर्फ स्टीवन का पैसा चाहिए था, जिसके लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए रेडी थी।
सारा, एडी एंड वॉटसन ब्लैकबर्न को ढूंढते हुए उस चेंबर में आते हैं, पर उन्हें सिर्फ वहां पर खून पड़ा हुआ दिखता है। सारा का शक फिर से स्टीवन पर जाता है, एज घर में उन तीनों के अलावा सिर्फ वही जिंदा था, क्योंकि एवी की जिंदा होने की बात इन तीनों को पता नहीं थी। अब तीनों सैचुरेशन चेंबर में चेक करते हैं, वहाँ ब्लैकबर्न की कटी हुई मुंडी पड़ी हुई थी। तीनों को पक्का यकीन हो जाता है हाउस में जो कुछ भी हो रहा है उसके पीछे स्टीवन का ही हाथ है। वो गन तान कर स्टीवन को ढूंढने लगते हैं। जब स्टीवन होश में आकर बाहर निकलता है, सारा उस पर पैनिक में गोली चला देती है। स्टीवन गोली खाकर नीचे गिर जाता है। सब लोग अब फिर से बाहर जाने की रास्ते को ढूंढने लगते हैं। एवी स्टीवन के बॉडी के पास आकर कहती है, मैं रियल में ऐसा नहीं चाहती थी। यदि तुम एक सिंपल डिवोर्स के लिए मान जाते हैं तो इतना बवाल पैदा नहीं होता। तभी अचानक से स्टीवन अपनी आंख खोलकर ईवी पर हमला करने लगता है। असल में उसने बुलेट प्रूफ जैकेट पहना हुआ था। उसे हमेशा से ही एवी पर शक था और उसने हमेशा एवी की जासूसी करवाई थी। उसे उसके एंड ब्लैकबर्न के अफेयर के बारे में भी पहले से ही पता था। स्टीवन एंड एवी के बीच अब थोड़ी हाथापाई होती है, जहां स्टीवन एवी को उस दीवार के पीछे फेंक देता है। अब उस दीवार के पीछे से एक काली परछाई आने लगती है जो एवी को अपने अंदर समेट लेती है और उसे जान से मार डालती है। एक्चुअली में वो परछाई घर के सभी घोस्ट की ताकत थी जो अब बदला ले रही थी। स्टीवन उसे देखकर भागने लगता है एज वो परछाई भी उसे फॉलो करती है। स्टीवन अब सारा, एडी एंड वॉटसन से मिलकर एटिक पर जाने लगता है, एज उसे लगता है लॉकडाउन का कंट्रोल रूम शायद वहीं पर होगा। एटिक की तरफ भागते समय वॉटसन परछाई का शिकार हो जाता है। परछाई के अंदर से हम अब एवी की घोस्ट को देख पाते हैं जो क्लियरली सबको मारना चाहती थी। एटिक में स्टीवन को कंट्रोल्स मिल जाते हैं, वो स्टील डोर्स को हटा देता है। एडी एंड सारा समहाउ ऊपर से घर के बाहर जाने में कामयाब हो जाते हैं। इसमें ब्लैकबर्न का घोस्ट उनकी मदद भी करता है, बस स्टीवन को एवी पकड़ लेती है एंड उसे भी जान से मार देती है। इस बीच स्टीवन के पॉकेट से वन मिलियन डॉलर का चेक भी गिरकर बाहर आ जाता है, जो एंड में सारा को मिलता है। फाइनली एडी एंड सारा बच गए थे और उन्हें पैसे भी मिल जाते हैं। वो यहाँ से निकल जाते हैं एंड ये मूवी यहाँ पर एंड हो जाती है। तो दोस्तों ये थी House on Haunted Hill की कहानी। बेसिकली पति पत्नी एक दूसरे से नफरत करते थे एंड दोनों एक दूसरे को मारना चाहते थे, बट असल में स्टीव इस हॉस्पिटल से भागे हुए स्टाफ का वंशज था, इसलिए हाउस के घोस्ट ने उसे ट्रिक करके वहां पर बुलाया। हाउस के घोस्ट को सिर्फ बदला लेना था। ब्लैकबर्न, वॉटसन, एवी ये सब कोलेटरल डैमेज थे और बाकी जितने लोगों की जान गई असल में वो सारे के सारे पहले भागे हुए स्टाफ के वंशज थे। लालच बुरी बला होती है।
और वो हद से ज्यादा हो जाए तो आप सबसे वो बुरे काम करवाती है। जैसे एवी ने इतना सब कुछ प्लान किया सिर्फ अपने पति स्टीव को मारने के लिए ताकि उसको स्टीव की प्रॉपर्टी मिल जाती, बट एट द एंड वो खुद भी मारी गई। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर कर दे एंड नीचे एक कमेंट जरूर कर देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। आपके कमेंट्स पढ़ के मुझे काफी मोटिवेशन मिलती है, तो प्लीज मेक श्योर कि आप लोग कमेंट कर दे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी ही है तो आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आजकल हमारी वीडियोस कम रैंक कर रही है, तो प्लीज उन वीडियोस की रैंकिंग बढ़ाने के लिए आप मुझे सपोर्ट करें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही किसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।